अगर आप एक हाउस वाइफ हैं तो हाउस वाइफ नहीं, एक स्मार्ट हाउस वाइफ बन के दिखाएँ। कुछ टिप्स मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, उम्मीद करूँगी टिप्स पसंद आएंगे। चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं ज्योत्सना। मेरे channel jyotsna sagar all in one में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
खाना हिसाब से ही बनाएं, क्योंकि अतिरिक्त खाना बनाने से वह बासी हो जाएगा और बासी खाना खाना सेहत के लिए भी नुकसानदायक है। घर के हर सदस्य को ये आदत डालें कि जो सामान जहाँ से उठाया है वहीं रखें। इससे सामान इधर-उधर बिखरा भी नहीं रहेगा और समय पड़ने पर वह चीज़ आसानी से मिल भी जाएगी। अगर आपका घर छोटा है तो ज़्यादा सामान खरीदकर उसे गोदाम ना बना लें, उतना ही सामान खरीदें जितना ज़रूरी है। इससे घर भी साफ रहेगा और घर को मैनेज करना भी आसान हो जाएगा। पुरानी और बेकार पड़ी हुई चीज़ों को समय-समय पर निकालते रहें, जैसे कि पुराने अखबार, पुरानी पत्रिका या किताबें। आप इन्हें रद्दी में आसानी से बेच सकते हैं। आजकल ऑनलाइन शॉपिंग का ज़माना है तो सोच समझ कर ही शॉपिंग करें। बिना बात की चीज़ों को खरीदने से समय और पैसे दोनों की ही बर्बादी होती है और पैसों का इस्तेमाल हमेशा सोच समझ कर ही करें। जितना काम कर सकती हैं उतना ही काम करें। बेवजह ज़रूरत से ज़्यादा काम ना करें, क्योंकि काम ना पूरा होने पे आपको तनाव भी हो सकता है। रसोई के काम को स्मार्ट तरीके से संभालें। सुबह के लिए सब्जी रात को ही काट कर रखें और टाइम बचाने के लिए आप अदरक और लहसुन के पेस्ट को बनाकर फ्रिज में रख सकते हैं। एक स्मार्ट हाउसवाइफ बने और मार्केट से जो भी सामान लाना है उसकी पहले से ही लिस्ट बना के रखें। इसे बार-बार मार्केट जाने का टाइम भी बचेगा। सिर्फ अपने घर के लिए नहीं, अपने लिए भी स्मार्ट बने। महीने में एक बार फेशियल, स्क्रब, ब्लीच, आईब्रो ज़रूर बनवाएं। सुंदर दिखने से आपके अंदर का आत्मविश्वास भी बढ़ेगा, इसलिए अपने लिए भी समय निकालें। हाउसवाइफ होने का बिल्कुल भी यह अर्थ नहीं है कि आप अपने आप को किसी से कम समझें। अपने शौक़ को बिल्कुल भी नज़रअंदाज ना करें। खुल के अपनी ज़िंदगी जिएं और अपने पसंद का काम करें। मैं आशा करती हूँ कि आपको मेरी ये सभी टिप्स पसंद आएंगी। एक हाउसवाइफ होने के नाते मैंने आपके साथ ये टिप्स शेयर की हैं। अगर आपको मेरी आज की ये टिप्स पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching.